हेलो दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको बताने वाला हूँ haldiram में जॉब आपको कैसे मिलेगी, कैसे आपको अप्लाई करना है, सैलरी कितनी रहने वाली है, क्या-क्या काम होता है, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले जान लेते हैं haldiram में काम क्या होता है, कैसे होता है और क्या-क्या प्रोडक्ट बनाती है haldiram कंपनी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप पतले हैं और मोटा होना चाहते हैं तो एक बार आप haldiram company में लग जाइए और आपकी जो हेल्थ है बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आप उसमें कुछ भी खा सकते हैं और खाने के प्रोडक्ट बनते हैं और आपको अलग से उसमें खाना भी दिया जाता है। haldiram कंपनी बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं जिसमें एक सोहन पापड़ी भी होती है और सोहन पापड़ी भी बनाने का तरीका यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये बहुत ही मेहनत से बनाई जाती है ये सोहन पापड़ी और इसको कम से कम तीन चार लोग मिलकर एक लकड़ी के सहारे, एक डंडे के सहारे यहाँ पर इस प्रकार से इसे स्ट्रेच करते हैं और जो इसके इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो उसे अच्छे से मिलाते हैं और काफ़ी देर बाद ये मिलकर तैयार हो जाती है। काफ़ी खींचा ताना जाता है इस सोहन पापड़ी को। जब ये तैयार हो जाती है फिर इसको पैक किया जाता है। दोस्तों इसके अलावा रसगुल्ले भी बनाए जाते हैं और जो मशीनें होती है ऑटोमेटिक होती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं रसगुल्ले की जो गोली है ऑटोमेटिक बनती हैं और इसे मिनटों में तैयार करके बना दिया जाता है। काफ़ी सारे वर्कर लगे होते हैं, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वर्कर भी काम कर रहे हैं, ये भी आपको काम मिल सकता है। और यहाँ पर देखिए रसगुल्ले कितने बढ़िया रसगुल्ले यहाँ पर ये बना के तैयार कर देते हैं। बहुत सारी जो मशीनें होती हैं वो ऑटोमेटिक ही होती हैं, जो ऑटोमेटिक काम करती हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बन रही है हमारी भुंजिया नमकीन और ये देखिए ऑटोमेटिक मशीन होती है जो कि भुंजिया बनती है इस मशीन से और ऑटोमेटिक ये आगे बढ़ती जाती है और इससे बहुत ही जल्दी जो भुंजिया है बनकर तैयार हो जाती है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से ये भुंजिया बनाई जा रही है। ऐसी ही बहुत बहुत बड़ी मशीनें लगी होती हैं इस कंपनी में जिसको आपको चलाना होता है और जो प्रोडक्ट बनते हैं उसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना होता है, उन्हें पैक करना होता है, ये आपको काम मिल सकता है। दोस्तों इसी प्रकार से कुरकुरे बनाने वाली भी बहुत बड़ी-बड़ी मशीनें लगी होती हैं जो कि कुरकुरे बनाती हैं। इसका प्रोसेस होता है वो बहुत ही डिफरेंट होता है। ऑटोमेटिक मशीनें लगी होती हैं, कन्वेयर लाइन चलती है जिस पर कलर अलग से मिक्स हो रहा होता है, जो इसके मसाले हैं वो अलग से मिक्स हो रहे होते हैं। बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट तरीका होता है। और इसी प्रकार से जो जब प्रोडक्ट बनकर तैयार हो जाते हैं तो जो मशीन होती हैं वो भी ऑटोमेटिक होती हैं जो कि प्रोडक्ट को पैक करती हैं। दोस्तों आप सोच रहे होंगे इसमें हवा भरी जाती है, हवा नहीं होती है, इसमें नाइट्रोजन भरी जाती है क्योंकि नाइट्रोजन एक ऐसी गैस है जो कि प्रोडक्ट को ख़राब नहीं होने देती है।
तो प्रोडक्ट जो है वो सेफ रहे और ज़्यादा दिन तक खराब ना हो, तो इसीलिए उसमें नाइट्रोजन भरी जाती है। और जब प्रोडक्ट पैक हो जाते हैं तो इसको एक कार्टून में पैक करके लोड किया जाता है। लोड किया जाता है, फिर इसे जो जगह-जगह एजेंसी होती हैं, जैसे आपके शहर में जो एजेंसी है वहां पर इसे पहुंचाया जाता है, फिर डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है दुकानों पर, फिर आपके घर तक ये प्रोडक्ट पहुंचते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस होता है दोस्तों। दोस्तों अगर हम बात करें इंडिया में haldiram की फैक्ट्री कहाँ-कहाँ है, तो बहुत जगह हैं, जैसे आपकी दिल्ली में, नोएडा में, रुद्रपुर में, नागपुर में और ऐसे ही कुछ और भी जगह इसकी फैक्ट्रियां हैं। अगर आप इसके आसपास हैं तो लग सकते हैं, जॉब पा सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें इसकी सैलरी की, तो सैलरी जो रहती है वो एक्सपीरियंस के हिसाब से रहती है। अगर शुरुआत अगर हम बात करें तो बारह हज़ार से शुरुआत होती है, जो कि बीस हज़ार तक सैलरी रहती है ओवर टाइम मिलाकर। दोस्तों जो बेस्ट तरीका होता है कंपनी में लगने का और जिस हिसाब से जो कंपनी हायर हायर करती है, जो वर्कर्स होते हैं उन्हें हायर करती है, वो करती है गेट से। गेट से कैसे करती है दोस्तों, नोटिस चिपका दिया जाता है गेट पर कि इन हमें वर्कर की आवश्यकता है, सैलरी इतनी रहेगी, और आप वहां जाकर गेट पर पूछ सकते हैं।
भैया भर्ती है
हाँ जी।
चेकर लेयरमैन
हाँ हाँ।
और लेयरमैन है तो लेयर तो लगा लोगे।
देर का होते हैं।
लेयरमैन कितनी सैलरी है?
ये लिखा हुआ है।
तो इतनी दूर से जो पूछ रहे हो पास से पूछ रहे हो।
ए प्लस की सैलरी है बारह हजार तीन सौ सत्रह रुपया एक ही है।
दोस्तों अगर आप कंपनी नहीं आना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, कॉन्टैक्ट का नंबर चाहते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अपना नाम, पता और अपना एड्रेस देकर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। मैं आपको कॉन्ट्रैक्टर जो होते हैं, जो ठेकेदार होते हैं, उनका नंबर प्रोवाइड करा दूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।